हेलो एवरीवन, चलो देखते हैं आज के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैंने आज सुबह आपको Telegram पे पूछा था कि आप बता दीजिए कि आपको कौन से कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए थी। उसमें एक चीज सबसे ज्यादा जो कॉमन आई थी उस चीज में मैं आपको उसके बारे में हम डिटेल्स में आज बात करने वाले हैं। देखो, उस चीज में एक सबसे इंपॉर्टेंट और कॉमन जो थिंग था वो था कि सर लॉसेज ज्यादा हो रहे हैं, उसको रिकवर कैसे किया जाए। तो आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है सिंपल सा कि Loss को रिकवरी कैसे किया जा सकता है, Loss को रिकवर हम कैसे कर सकते हैं, इन चीजों को देखने वाले हैं। देखो, कुछ सिंपल सिंपल से पॉइंट हम नोट डाउन करके कुछ ज्यादा डिटेल्स में नहीं जाएंगे, लेकिन जिस तरीके से आप समझ पाओगे उतनी सिंपल लैंग्वेज में समझने की कोशिश करेंगे। मैं मेरी पूरी कोशिश करूंगा कि आपको इस टॉपिक में ऐसी ऐसी चीज को समझाने की कोशिश करूं कि जो मैंने स्टार्टिंग पेजेस में क्या किया, मेरा Loss उसमें से कैसे कवर होने की कोशिश हुआ, या फिर मैं उसको रिकवरी की तरह देख रहा था या फिर गेन करने की तरह देख रहा था, उन चीजों को देखते हैं। हम पहले यहाँ पर एक डिवाइडेड करते हैं। इस डिवाइडेड पर्सन में ये साइड का जो पर्सन है ये है आप, आप जो मार्केट में नए आए हो, एंड ये है जो मैं अभी मार्केट में यहां से हूं। मतलब मैं जब नया था तब मैं क्या गलती करता था और आप क्या कर रहे हो, ये चीजों को थोड़ा सा देखने की कोशिश करते हैं। ये एक बंदा क्या करता है, जब भी मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा है, कुछ मनी इन्वेस्ट कर रहा है, तो ये उसके पीछे कुछ रिटर्न चाहता है। सिंपल सा फंडा, जैसे हम बैंक में लाइक अगर मैं बैंक में एफडी क्रिएट करता हूँ, मेरे एफडी क्रिएट करता हूँ, तो उस पर मुझे सेवन परसेंट का रिटर्न मिलता है, तो मुझे सेवन परसेंट का रिटर्न कहीं ना कहीं मिल रहा है, ये तो गया। लेकिन ये जो बंदा है ये क्या सोच रहा है कि मुझे कुछ भी करके, मुझे कुछ भी करके, मुझे दिन के डेली बेसिस पे, ये जो डेली बेसिस पे जो नया पर्सन है ये कोशिश कर रहा है कि मुझे डेली टेन परसेंट का प्रॉफिट होता है तो भी बहुत हो जाएगा। तो अब आप जस्ट इमेजिन करो कि दोनों में क्या डिफरेंस है। ये डेली का टेन परसेंट एक्सपेक्ट कर रहा है और ये एफडी का सेवन परसेंट रेट एक्सपेक्ट कर रहा है, वो भी ईयरली प्लान में। कौन से प्लान में? ईयरली प्लान में। तो जरा सोच के देखिए कौन अच्छे से कमाएगा, कौन बड़ा ज्यादा कमाएगा। अब आप ऑब्वियसली बोलोगे सर ये तो दस परसेंट है डेली का। अगर मैं विदाउट Loss एक सिंपल सा कैलकुलेशन भी करूं कि उसमें कोई Loss कैलकुलेट नहीं कर रहा हूं, दिन बीस डेज पकड़ लेता हूं मैं, पूरे मंथ में आ रहे बीस दिन इंटू बीस डेज हो रहे इंटू टेन परसेंट। अब ये कितना हो गया इंटू टेन परसेंट का मैं कैलकुलेशन किया तो नियर अबाउट दो सौ परसेंट का रिटर्न हो गया पूरे मंथ में अंदर अंदर। अब ये कहां का कैलकुलेशन निकल के आया भाई, ये तो पूरे साल में सात परसेंट दे रहे हैं। लेकिन जितने भी लोगों ने ऐसा सोचा है मुझे दिन के दस परसेंट चाहिए, वो कितने लोग एक्चुअली पैसा बनाए हैं मार्केट में, ये चीजों को पहले याद रखो। अब आप बोलोगे सर आप तो टॉपिक बताने वाले, तो Loss को कैसे कवर किया जाए, आप ये क्या बातें कर रहे हो। कैलकुलेशन समझो, आपको समझ में आ जाएगा। अगर अब मैं यही, अगर मैं एक लाख का कैपिटल इसी के अंदर यूज कर रहा हूं, अब ऑब्वियसली बात है ये मंथली कमाएगा कितना, टू हंड्रेड परसेंट, मतलब साल का कितना हो गया बारह सौ परसेंट। मतलब एक साल के अंदर अंदर मुझे लगता है करोड़पति नहीं अंबानी को भी पीछे छोड़ देगा। क्यों? एक लाख का, एक लाख का बन गया एक महीने के अंदर अंदर दो सौ परसेंट का रिटर्न, मतलब ये बन गया एक लाख का तीन लाख।
तीन लाख का बन जाएगा, तीन लाख का दूसरे मंथ में बन जाएगा छह लाख, दो सौ परसेंट है ना, तो I think छह लाख से भी ऊपर चला गया, नौ लाख के आसपास आसपास। मैं एकदम बेसिक बेसिक, अगर मेरा कैलकुलेशन थोड़ा सा गड़बड़ी हो जाता है बहुत बार सारे, सिंपल, मैं तीन लाख यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहा हूँ तो तीन लाख का मेरा कितना बनेगा, तीन लाख का दो सौ परसेंट कितना होता है, तीन लाख का दो सौ परसेंट कितना हो जाएगा, सौ परसेंट हो जाएगा छह लाख और दो सौ परसेंट बारह लाख, बारह लाख हो जाएगा। I think so symptom, मैं कुछ गलत गलत कर सकता हूँ, एक बेसिक से पकड़ लेते कि चलो तीन लाख का हमने बना लिया सात लाख एक मंथ में, तीसरे मंथ में हमने सात लाख का बना लिया यहाँ पर बीस कुछ पच्चीस लाख, क्योंकि ऐसा ही कैलकुलेशन बढ़ता जाएगा ना। इसका डबल कितना हो गया, फोर्टीन हो गया और ये हो गया, मैं फोर्टीन पकड़ लेता हूँ, चलो सौ सौ परसेंट का भी पकड़ लेते, फोर्टीन हो गया, फोर्टीन लाख। इस फोर्टीन लाख का मैं करने गया ट्वेंटी एट लाख, मतलब एक लाख का क्या एक साल में सच में इतना बनेगा? एक करोड़ के आसपास आप पहुंच जाओगे, उससे भी कहीं ज्यादा। ये तो चार महीने में आप अट्ठाईस लाख पे पहुंच गए, इसके बाद जो बढ़ेगा तो बहुत तेजी से बढ़ेगा। Twenty eight lakh into two, hundred percent, सौ सौ परसेंट, ये डबल डबल होता चला जाएगा अमाउंट। ट्वेंटी एट लाख का ये आठ, सिक्स, सिक्सटीन, सिक्सटीन और ये वन और ट्वेंटी एट, चार और पांच, नियर अबाउट छप्पन लाख के आसपास आसपास छप्पन लाख बना। इस फिफ्टी सिक्स लाख का आपका आगे चलकर फिर से बना, यहाँ पर एक करोड़ बन गया। अब एक करोड़ ऊपर एक करोड़ बीस लाख बन गया। अब एक करोड़ बीस लाख आप कौन से महीने में पहुंचे? एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, छह महीने में आप एक करोड़ बन गए। छह महीने में अगर मैं ऐसे ही कैलकुलेशन करता रहा तो मुझे लग रहा है ये अमाउंट कहीं ना कहीं मिनिमम बीस करोड़ के आसपास चला जाएगा। ठीक है, इट इज पॉसिबल है, सच में it is possible? No, obviously no. लेकिन दिक्कत तो यही आती है ज्यादातर केसेस में, जब कोई नया आता है ना मार्केट में, जब वो कोई नया आता है ना मंदा मार्केट में, तो ऐसी सोच लेके आता है कि दिन के मुझे इतने चाहिए। मैं दस परसेंट की बात कर रहा था दिन की, दस परसेंट की। अब आप कुछ लोग बोले कि क्या सर कैलकुलेशन करो, ये तो समझ भाई मेरी बातों का एग्री करो ना करो, आप करते तो वही हो ना। अगर आपके पास दस लाख, दस, टेन थाउजेंड का कैपिटल है, आपके पास टेन थाउजेंड का कैपिटल है ओनली, क्या दिन में आप सौ रुपीज कमाकर कभी खुश हुए हो? एक बार खुद को पूछिए देखिए, क्या कभी भी दस रुपीज, सौ रुपीज कमा के कभी खुश हुए हो? दस हजार का सौ रुपीज मतलब कितना हुआ? आई थिंक दस परसेंट ही हुआ ना, टेन परसेंट ही हुआ, आई थिंक टेन परसेंट ही हुआ ना, आ, नहीं वन परसेंट हो जाएगा, चलो वन थाउजेंड पकड़ लेते, दस परसेंट, वन, वन थाउजेंड पकड़ लेते। क्या आपने कभी दस, दस हजार रुपीज पे अगर दिन पे आपको एक हजार बने हैं, टेन परसेंट आप प्रॉफिट गेन किए हो, क्या कभी खुद को शांति माने हो? का एक बार खुद को पूछ के देखिए, क्या सच में कभी आपको लगा है कि ये सफिशियंट है? I am damn sure आपको कभी नहीं लगा होगा, कभी भी नहीं लगा होगा। आप हमेशा ये चाह रहे होंगे कि इस दस हजार का, इस टेन थाउजेंड का मैं कम से कम पांच हजार तो गेन कर ही लूं।
आप जस्ट सोच के देखिए आप कितना एक्सपेक्ट कर रहे हो, फिफ्टी परसेंट का रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हो डेली। जब मैं आपको दस परसेंट की बातें कर रहा था तो मेरी बात से एग्री नहीं कर रहे हो कि ऐसा पैसा बढ़ेगा बढ़ेगा, दस बीस करोड़ पे चले जाओगे एक साल के अंदर अंदर। आप तो मेरी बात को एग्री नहीं कर रहे थे, लेकिन आज मैं आपको बोल रहा हूँ कि दस हजार का आप एक हजार भी लेते हो तो एग्री करते, कभी कभी खुश हुए, कभी नहीं खुश हुए। तो इसके बाद जो लॉसेस होंगे वो अनलिमिटेड होंगे, अनलिमिटेड लॉसेस होंगे। अब इस लॉसेस को रिकवर करने के लिए क्या चीजें करनी है, ये चीजों को देखते हैं। अगर यही बंदा क्या बोल रहा है, मुझे सेवन परसेंट एफडी दे रही है, तो मैं यहां पर अगर ट्रेड करूंगा तो मैं कैसे ट्रेड करूंगा? मुझे साल का सात परसेंट एफडी देती है बैंक देती है, इससे ज्यादा मुझे चाहिए नहीं, लेकिन मैं सेफली प्ले करता हूं। पूरे मंथ के, पूरे मंथ के मुझे दस परसेंट भी मिलते हैं तो I am damn happy. ये देखो, ये एक दिन का पैसा है, फिर भी हम खुश नहीं थे, लेकिन यहां पर अभी हम एक दिन का भी पैसा, पूरे महीने का भी दस परसेंट लेंगे ना, तभी भी आपका ग्रोथ कितना तगड़ा होगा। देखिए टेन थाउजेंड आपके पास कैपिटल है, टेन थाउजेंड, दस परसेंट का रिटर्न हम पर मंथ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, पर मंथ हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कितना बन जाएगा पर मंथ की बातें कर रहे हो गाइस। अब आप बोलोगे क्या ही सर आप बात कर रहे हो, एक दिन में तो इतना बड़ा पैसा बनता है। अरे बनता मुझे भी पता है ना, बनता है, लेकिन कितने लोग इसको सेव कर पाए हो, कितने लोगों के पास ये पैसा है हाथ में, दिखाओ दिखाओ। आप मेरी बात को मानोगे तो नहीं, लेकिन मैं बोलता हूं ना कि मुझे दिखाओ कहां है ये पैसा आपके पास। दिन के दस हजार का आपने पांच हजार बना भी लिया, मैं मानता हूं, मैं मानता हूं, चलो आपने दस हजार का कैपिटल लगाया था, पांच हजार बना भी लिए, लेकिन कहां ये पैसा, ढूंढो और बताओ मुझे, है क्या आपके पास बचा है? निन्यानवे परसेंट लोगों के पास बचा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये जो पैसा आया है ना, दस हजार का पांच हजार, ये एक तुक्के से आया है, एक मार्केट के मोमेंटम से, आपके नॉलेज से नहीं आया है। अगर नॉलेज से आता तो पक्की बात है कि आपका I think ये पैसा बच भी जाता। अभी आपको समझ में आ रहा होता कि मैं यहां पर इतना क्यों कम बोल रहा था, ऐसा क्यों बोल रहा था और यह क्यों बोल रहा हूं। सिंपल सा कैलकुलेशन, अगर आप मंथ के कैलकुलेशन के बेसिस पे चलते हो, सिंपल कैलकुलेशन, मेरा दस हजार का कैपिटल है, दिस इज योर कैपिटल, मुझे साल पर मंथ के दस परसेंट ओनली चाहिए, पर मंथ के दस परसेंट कितना कैपिटल बन जाएगा? टेन लाख इनका दस परसेंट, अगले अगले मंथ में बन जाएगा आपका ग्यारह, इलेवन थाउजेंड, इसके ऊपर दस परसेंट का कैपिटल कितना बन जाएगा? ग्यारह सौ रुपीज बन जाएगा। ग्यारह सौ रुपीज मतलब ये ग्यारह सौ रुपीज इसमें एड ऑन हो जाएंगे, ये बारह सौ, ये नियर अबाउट ग्यारह हजार और एक नियर अबाउट थर्टी थाउजेंड, थर्टीन थाउजेंड। ऐसे करते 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 ना, नॉर्मली अगर आप ऐसे भी चलते हो ना तो बारह, मतलब ये कैपिटल दस हजार का आपका यहाँ पर एक लाख बीस हजार हो जाएगा। तो आप लोग वापस से कुछ लोग बोलेंगे सर क्या होता है एक लाख बीस हजार से? अरे तो भाई ये भी तो देखो ना कैपिटल कितना है तुम्हारा। अगर यही कैपिटल एक लाख का होता तो तो ये कैपिटल बन जाता दस लाख के ऊपर का, बारह लाख के आसपास बन जाता, दस से बारह लाख का। ये गेन हो रहा है ना आपका डेली डेली, ये डेली गेन हो रहा है ना आपका, it's a daily gain. Sorry दस लाख बोला मैंने यहाँ पर, ये दो लाख के आसपास हो जाएगा, दस परसेंट का रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हैं ना, ये दो लाख के आसपास हो जाएगा, दस परसेंट का रिटर्न वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं ना पूरे साल में। फिर भी ये पैसा पर सॉरी पर मंथ में, तो ये पैसा तो यहाँ तक गेन होने ही वाला पर मंथ में। So it is all about ना कि आप कितना पैसा मार्केट में बनाने की कोशिश कर रहे हो। कोई भी ट्रेडर सबसे गलती क्या करता है पता है ना उनको, सबसे गलती ये होता है ना कि वो जितना छोटा कैपिटल, जितना स्मॉल कैपिटल लेके आते हैं ना, उतना उनके मन में ना ज्यादा एक्सपेक्टेशन होता है। उनके मन में जितना ही ज्यादा एक्सपेक्टेशन रहता है हमेशा। स्मॉल कैपिटल पे वो बहुत बड़ा सोचते हैं, लाइक टेन थाउजेंड पे मुझे डेली पांच हजार रुपीज कमाना है, it's a fifty percent return you are expecting a daily, fifty percent return you are expecting daily. और जिन्होंने बनाया भी उनका पैसा कभी हाथ में बचाएगा देख लेना, ऑब्वियसली नहीं बचा होगा। लेकिन स्टिल अगर हम छोटे से छोटा भी पैसा कैलकुलेट करते, फिर हमारा क्या हो जाता है, फिर हो जाता है हमारा धीरे धीरे करके लॉसेस। अब आ गए हम ज्यादा से ज्यादा, मेरा पांच लाख का लॉस हो चुका है। अब मुझे बताओ सर कि इसको loss ko recover kaise करना है। देखो सिंपल से फंडा है, सिंपल सा, जीरो रुपीज को जीरो, ये है जीरो, ये है जीरो, क्या मैं जीरो रुपीज को दस लाख बना सकता हूं? It is possible? नहीं, not possible, नहीं बन सकता। जीरो का दस लाख कैसे बनेगा? लेकिन क्या मैं एक लाख का दस लाख बना सकता हूं? क्या बोलते हो आप, बताओ, सोचो सोचो, मन में सोचो। हाँ, it is possible. थोड़ा डिफिकल्ट है क्योंकि एक लाख का दस बनाना थोड़ा डिफिकल्ट है, मुझे पता है, लेकिन बन तो जाएगा। इसीलिए कैपिटल को उतना ही ड्रॉ डाउन करो कि जिससे बन सकता है। लाइक आपके पास एक लाख का कैपिटल है, उसमें से आपका दस हजार का नुकसान हुआ ना, तो नाइन्टी थाउजेंड का अगेन एक लाख बनाना कोई डिफिकल्ट बात नहीं है। नाइन्टी थाउजेंड का एक लाख बनाना कोई डिफिकल्ट बात नहीं है। लेकिन वही अगर आपका कैपिटल खत्म होते होते थर्टी थाउजेंड पे आया और उस थर्टी थाउजेंड को अगेन एक लाख बनाना है, तो फिर ज्यादा दिक्कत आएगी, it is थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा। इसीलिए पैसे को उतना ही ड्रॉ डाउन करो जितना कि गेन किया जा सकता है। If you want, just see that, if you want to make like like a king, if you want to make your empire, अगर आपको खुद का एम्पायर खड़ा करना है तो पहले स्लो एंड स्टेडी ग्रोथ को देखना पड़ेगा। लाइक that के सिंपल, आप एक लाख का कैपिटल मार्केट में लेके आए हो, इसको जितना ज्यादा सेफ प्ले कर सकते हो प्ले करो। डेली का दो परसेंट से ज्यादा रिस्क लो ही मत, डेली का दो परसेंट। अगर इस डाउन में एक लाख का आपका कैपिटल था तो लॉस कितना हो जाएगा, two percent in the sense, in the sense you are just losing a two thousand rupees only.
Two thousand rupees only. Just think, क्या 98,000 का 2,000 रुपीज अगेन गेन करना it is possible? It is highly possible. You just invested in 98,000 and you want to make only 2,000 rupees. It is easy, it is damn easy. But if you lose everything and just you have a 20,000 and अगर आप वापस इसको 1 लाख बनाने की कोशिश कर रहे हो, it is possible? It is not possible. तो Loss रिकवर करने के लिए क्या करना पड़ेगा? ऐसी कौन सी चीज है जो Loss recovery करने के लिए आपको होल्ड कर जाएगी? Simple, if you have a 1 lakh rupees capital, expect as good as for the daily. अब एज गुड एज क्या होता है सर? ये तो सब तो बोलते हैं, लेकिन कितना? As per my convenient, as per 2% का रिस्क होना चाहिए एंड 3 टू 4% का, 3 टू 4% का गेन होना चाहिए। और ये रिस्क और ये गेन, अगर आप इस तरीके से चलते हो तो आपको ये 1 लाख खत्म करने के लिए भी, ये 1 लाख खत्म करने के लिए भी कम से कम 1 साल लग जाएगा अगर खत्म करने की सोचोगे तो। आप बोलोगे कैसे सर, तो डेली तो Loss करूंगा तो जल्दी खत्म हो जाएगा। नहीं ना भाई, अगर this is my AirPods जिस मेरे हाथ में है, if I am trying to use कर रहा हूं पेन, ओके, मैं अगर इसको 10 बार भी मारूं इसको, क्या लगता है आपको मैं कितनी बार सही हो जाऊंगा? मुझे कुछ नहीं आता है, आंखें बंद करके भी मारूं, 2-3 बार तो लग ही जाएगा ना, पॉसिबिलिटीज है ना, 2-3 बार तो लग ही जाएगा। मतलब अगर मैं कुछ नहीं आ रहा है फिर भी अगर इसको मैं पंच करूं 5-6 बार, 10 में से 3 बार तो लगने ही वाला है। क्यों? क्योंकि इट इज प्रोबेबिलिटी बन रही है ना आपकी, इट इज प्रोबेबिलिटी। सो इसीलिए अगर आप यहां पर कैपिटल को लूज करने का भी ट्राई करोगे ना एवरीडे पे, तो भी आप 7 दिन लूज करोगे, आप 7 दिन Loss करोगे। अब आप जस्ट सोच के देखिए, 4% का गेन कर रहे हो, डेली 2% का Loss कर रहे हो, कितना हो जाएगा? सेवन इंटू सेवन इंटू टू कितना हो जाएगा? 14% का Loss कर लिया। और 4% का हम गेन एक्सपेक्ट कर रहे हैं, 3 बार भी आप सही हो गए, 3 बार भी आप गेन कर गए, तो कितना यहां पर गेन हो जाएगा आपका? नियर अबाउट, uh, 3 इंटू फोर, फोर परसेंट का गेन, uh, नियर अबाउट 12% का आप गेन कर जाओगे। तो एक्चुअली में Loss कितना हुआ आपका? इट्स जस्ट 2%। खत्म होगा ही नहीं कैपिटल, डिसाइड करके भी नहीं होगा। आप 10 ट्रेड करने के बाद भी 2% ही Loss में होंगे, क्योंकि आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो पर सही है। ऐसा ही पैसा आपका Loss रिकवर होगा, ऐसा ही होगा, इससे ज्यादा कोई रास्ता नहीं है, कोई रास्ता नहीं है इसके लिए। ये एक ही रास्ता आपके साथ। आपका सिंपल सा कैलकुलेशन है, मैं जब लूज करूंगा, मैं जब लूज करूंगा मैं ओनली 2% लूज करूंगा, और मैं जब गेन करूंगा जो मेरी रिस्क, ओके सॉरी, यहां पर ये उल्टा लिया मैंने, यहां पर 2% का रिस्क है तो यहां पर मेरा रिस्क है, और यहां पर मेरा फोर परसेंट का क्या है, गेन है। मैंने रिस्क रिवॉर्ड कितना मैनेज किया यहां पर, वन इज टू टू का मैंने रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मैनेज किया, R R risk reward ratio. Capital gain होगा, लेकिन अगर आप ये होप लेके आए हो कि मैं पांच लाख Loss कर चुका हूं, मुझे एक महीने के अंदर वापस चाहिए, तो भाई उसके लिए चाहिए एक्सपर्टीज, और जो आपके पास अभी नहीं होगी, क्योंकि you are new in a market. When you are in a market, if you are experience person in a market, obviously आप ग्रो करने वाले हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब तक आपके पास ये सोच नहीं आएगी ना, think like a businessman, think like a trader, जो मार्केट में पांच सौ पांच सौ करोड़ लेके आते हैं ना, जो मार्केट में बड़े बड़े प्लेयर पांच सौ पांच सौ करोड़ लेके आते हैं, उनके सोच क्या होती है पता है आपको? मार्केट में वो कितना एक्सपेक्ट करते हैं एज अ ऑप्शन सेलर वगैरह जो काम करते हैं, they are just expecting a ten percent in a monthly only, because they are invested hundred crore, they just want five percent per month. कितना हो जाएगा देखिए तो सही, इसका पांच करोड़ बन जाएगा इनका हर मंथ में, और ऐसी पांच परसेंट, सॉरी पांच परसेंट का गेन, और this is five crore rupees, तो बन जाएगा ना इनका भी गेन, इनका भी गेन तो हो ही जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है, इनका भी गेन हो जाएगा। और ये धीरे धीरे कर कर बहुत बड़ा बनाएंगे, क्योंकि मार्केट तो हर समय आपको फोर परसेंट थोड़ी देगा। मैंने आपको क्या बताया, सिंपल सा फंडा क्या बताया मैंने आपको, Loss टू परसेंट का, टू परसेंट लूज और फोर परसेंट गेन। अब आप सोच के देखिए, आपके एवरीडे पे मार्केट कभी कभी ज्यादा भी नहीं देगा आपको। Loss फिक्स है, उसमें कोई एक्सक्यूज नहीं है, Loss हमेशा कंफर्म है। Loss को लॉक कर दीजिए, ये नहीं हिलना चाहिए, ये हिलना ही नहीं चाहिए। लेकिन जब जब आपको प्रॉफिट भी बनेगा, कभी कभी मार्केट ज्यादा भी तो देगा, फोर परसेंट आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, मार्केट कभी कभी छह परसेंट भी दे सकता है, मार्केट कभी कभी आठ परसेंट भी देगा, मार्केट कभी कभी दो परसेंट ही ओनली देगा। ऑन एन एवरेज अगर आप सात में से, जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, अगर आप सात में से तीन ट्रेड भी सही ला रहे हो, आउट ऑफ टेन, सात में से तीन ट्रेड भी सही ला रहे हो, I am damn sure आप प्रॉफिटेबल ही रह सकते हो। लेकिन ओनली है आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत तगड़ा होना चाहिए, उसमें कोई भी एक्सक्यूज नहीं है। मैं यहां पर ओनली एक्यूरेसी कितनी पकड़ रहा हूं, थर्टी परसेंट आपकी एक्यूरेसी पकड़ रहा हूं, ओनली थर्टी परसेंट, फिर भी आप गेन करोगे। एग्जाम्पल बताया मैंने, वापस एक बार सिंपल सा, सात ट्रेड में आप Loss कितना करोगे, टू परसेंट का Loss करोगे। टू परसेंट इन द सेंस कितना टोटल कैपिटल आपका लूज होगा, कितना होगा टोटल, ये नियर अबाउट फोर्टीन परसेंट का आप Loss करोगे। अगर आप इस तरीके से गेन भी करते हो ना, ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते, मैं थर्टी परसेंट भी एक्यूरेसी लेके आ रहा हूं तीन ट्रेड में से, मैं वॉट एवर यानी कैसे तीन ट्रेड में बस one is to four, four percent का गेन एक्सपेक्ट कर रहा हूं। जस्ट ट्वेल्व परसेंट आप कमा रहे हो, ऊपर नीचे कुछ दो परसेंट एक्स्ट्रा बन जाए, कभी ज्यादा बन जाए, कुछ बन जाए, ऐसा करते करते it you are just crossing it. Sixteen percent भी आप गेन कर गए ना, दो परसेंट भी आपने एडिशनल किया, दो से चार परसेंट, तो भी आप प्रॉफिटेबल कन्वर्ट हो जाओगे। आप कुछ लोग बोलेंगे सर ये तो बोलना सही है लेकिन करना डिफिकल्ट है। ऑब्वियस सी बात है यार, करना डिफिकल्ट है ही, क्योंकि आपको रिस्क तो लॉक करना पड़ेगा, रिस्क को आप एक्सक्यूज कर ही नहीं सकते, ये आपके हाथ में है ही नहीं, ये आपके हाथ में ये नहीं है ना। गेन तो मार्केट जितना देगा हम ले लेंगे, क्या दिक्कत है उसमें, लेकिन ये आपके हाथ में है, रिस्क को लॉक करना आपके हाथ में है। अगर मैं सोचूं अभी this is my watch, this is my watch, अगर मैं अभी इसको सोचूं भाई मैं इसको नीचे गिराऊं, भाई नुकसान होगा ना मेरा, होगा ही होगा, नुकसान ही होगा, लेकिन मैं उसको बोलूं मैं छोड़ूंगा जरूर यहां से, लेकिन यहां पकड़ लूंगा, गलती यार डर लग गया मुझे भी, गिर गया तो यहां पर पकड़ लूंगा, तो मेरे रिस्क कम है ना, मैंने लॉक कर दिया ना रिस्क को। अगर मैं इसको कुछ नीचे ना रखते हुए अगर मैं इसको नीचे ऊपर से गिरा देता, so it is highly risk, लेकिन मैं उसको उछालने के बाद पकड़ भी लूं, इट इज कंट्रोलेबल रिस्क ना, इट इज एक्सेसिबल, क्या बोलते हैं इसको, रिस्क को हमने मैनेज किया है, आई थिंक एक वर्ड है मुझे याद नहीं आ रहा है। रिस्क को सिक्योर करना, रिस्क को पहले पकड़ लो, रिस्क क्या है पहले पता होना चाहिए, then you can make money easily. आपके हाथ में मार्केट में बस एक ही चीज है करने के लिए, कुछ नहीं कर सकते आप, आप इससे ज्यादा कुछ भी नहीं कर सकते। आप कितना भी कोशिश करो, आप एक ही चीज आपके हाथ में मार्केट में, आप कितना भी सही रहो, कितनी भी चीजें करो, आपके हाथ में ओनली फिक्स है टू परसेंट का रिस्क जो होने वाला है ये आपका फिक्स रहने वाला है, फोर परसेंट का गेन जो होने वाला है ये कभी-कभी बढ़ भी जाएगा, कभी-कभी माइनस भी होगा, व्हाट एवर एनी केसेस, कभी-कभी अप एंड डाउन होता रहेगा, लेकिन ये फिक्स है, दिस इज लॉक। ये कंसेप्ट पे अगर बस तीन महीना भी करके देखो, only three months, just cut the losses with the two percent and just when you gain minimum आपको फोर परसेंट लेना ही लेना है। छोड़ो यार, जाने दो, सात ट्रेड लॉस में जाने दो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपने मुझे जितना ज्यादा देखते हो, जो Telegram पे मुझे देख रहे हो, जो लाइव मार्केट में मैं अपडेट करता हूँ वहां पर देखते हो, मेरा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमेशा ज्यादा होता है, आपने देखा होगा। मैं हमेशा रिस्क लेता हूँ बीस तीस पॉइंट के आसपास की, बीस तीस पॉइंट के आपको मैं रिस्क लेता हूँ, एंड उसके अगेंस्ट में मेरा हमेशा टारगेट होता है near about sixty points, hundred seventy points, sorry seventy points, hundred points, hundred points, ऐसे सारे मेरे रिस्क रहती है, हमेशा इतना गेन रहता है। जस्ट काउंट दैट यार, twenty percent I gain, sixty, seventy and hundred. Obvious सी बात है यार, मेरे तो ट्वेंटी परसेंट भी एक्यूरेसी निकल के आ गया ना तो भी पैसे बना सकते हो आप। अब देखो मार्केट में कोई भी एक्यूरेसी से कभी जीतता ही नहीं है, एंड मेरी एक्यूरेसी क्या आपको पता है, सो एक्यूरेसी के बदले मैं कुछ नहीं बोलूंगा कि यू नो दैट कि मैं एनालिसिस जितना दे रहा हूं कि हाउ इट इज, क्या है वो एनालिसिस कैसा है, you already know that, so मुझे उसके बारे में बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन अंडरस्टैंड कर रहे हो ना क्या कंसेप्ट है। आपको अगर मार्केट से जीतना है ना तो you have only one option, आपको अपने रिस्क को Loss कवर करना पड़ेगा। अगर रिस्क को कवर करें तो आपको धीरे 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 आपका Loss पूरा रिकवर हो जाएगा, पूरी तरीके से कंट्रोल में आएगा। लेकिन मुझे ना बहुत सारे कॉल, सुबह भी एक बार कॉल आया था, सुबह भी एक बार मुझे मैसेज आया था कि एक उसमें मुझे क्वेश्चन किया जा रहा था, सर क्या आप मेरा Loss रिकवर करवा के दे सकते हो? मैंने बोला मैं तो तुम्हारा Loss तो रिकवर नहीं करा के दे सकता, लेकिन Loss से कैसे आगे बढ़ना ये मैं सिखा सकता हूँ। मुझे मेरे पास जितने लोगों की इंक्वायरीज आती है ना मुझे लर्निंग के लिए, मैं बोलता हूं आपको 90% लोगों का फोकस है ना वो हमेशा शॉर्टकट होता है। सर आपके प्रीमियम ग्रुप में मुझे लीजिए, सर आपकी एक्यूरेसी खतरनाक है, मैं आपको पैसे देने के लिए रेडी हूं। मेरे पास जितने एडमिशन होते हैं ना, जस्ट सोच के देखो 100 लोग, अगर 100 एडमिशन स्टूडेंट्स अगर मेरे पास आ रहे हैं ना, मैं लिख कर दे सकता हूं, लिख कर, उसमें से 90% 90 स्टूडेंट्स वो बस प्रीमियम ग्रुप में मुझे ज्वाइन करना है इसके लिए आते हैं। ये क्या सोचते हैं, सिंपल सा फंडा है भाई, ये तो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज फीस ले रहा है, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज फीस ले रहा है, अगर मैं पूरे साल के लिए मुझे प्रीमियम ग्रुप में रख देगा कितना हो जाएगा पूरे महीने का? सिंपल सा कैलकुलेशन है, कितना कैलकुलेशन हो जाएगा, कितना होगा महीने का? I think मुझे लग रहा है ग्यारह सौ रुपये या बारह सौ रुपये कुछ हो जाएगा। पंद्रह हजार है ना, बारह सौ किया तो भी बारह हजार हो जाएगा, कुछ चौदह सौ रुपये हो जाएगा, फोर्टीन हंड्रेड। अब ये सोचकर वो ज्यादातर आते हैं कि भाई तू सिखा या ना सिखा मुझे नहीं फर्क पड़ता, तू तेरे प्रीमियम ग्रुप में ले ले क्योंकि तेरी एक्यूरेसी जबरदस्त है, तो जो भी चार्ट डालता है वो होता है, वो होता ही है। तो एनालिसिस जितना आप दे रहे हो सर वो परफेक्ट ही होता है, तो ग्रुप में तो आप उतने उससे भी ज्यादा कहीं परफेक्ट दोगे हंड्रेड परसेंट, और वो होता भी है। ज्यादातर लोग मुझे इसीलिए ज्वाइन करते हैं, वो सीखने के लिए नहीं करते, वो चाहते हैं कि शॉर्टकट टू मेक मनी, और फिर जाकर लॉसेस करते हैं और फिर जाकर बोलते कि सर मेरा कुछ हो नहीं पा रहा। हाँ, ये लोगों को फायदा होगा, क्यों? क्योंकि I already updated ना एवरीथिंग, ये लोगों को अपडेटेड होता है, फायदा हो जाता है। लेकिन जो लोग नए हैं मार्केट में, वो लोग जब तक इस रिस्क को लॉक नहीं कर पाएंगे, यहां तक नहीं पहुंच पाएंगे, उनका कभी भी loss recovery हो ही नहीं सकता। देखो रात के बारह बजे मैं अभी शूट कर रहा हूं, I think यहां पर टाइम दिखता भी है कहीं पर, I think बारह नहीं, ग्यारह बजे, सॉरी ट्वेल्व फिफ्टी एट, ग्यारह बजे मैं रात को वीडियो शूट कर रहा हूं आपके लिए। क्यों? कि मैं आफ्टरनून में करने वाला था, लेकिन मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं लग रही थी, मैंने सोचा कि नाइट में कर लेता हूँ। सो ऑलरेडी जस्ट अब भी मुझे ये वीडियो एडिट करना पड़ेगा, फिर जाकर आपको पोस्ट कर जाऊंगा सब कुछ चीजें। तो इसके बाद अभी भी इसके बाद एक डेढ़ घंटा और भी चलेगा इस वीडियो को थोड़ा सा अच्छा सा सजाने के लिए। तो सोचिए क्या कोई भी चीज इतना ईजी मिलती है क्या? मैं Youtube पे इतनी रात तक काम कर रहा हूँ, आपके लिए एवरी वीडियो कर रहा हूँ, how much I gain from the YouTube, you know that. भाई गाड़ी का खर्चा भी नहीं निकलता है, पंद्रह हजार बारह हजार, ये के की बात कर रहा हूं, मतलब बारह हजार और पंद्रह हजार ये महीने का Youtube देता है।
ये मेरा गेन है, क्या मैं इसमें सेटिस्फाइड हूँ? भाई मुझे बातें करना मार्केट के बारे में पसंद है। I love to talk about the market, मुझे मजा आता है मार्केट को सिखाना समझाना, इसके लिए I am here, आपके साथ हूं। अब मुझे कई लोग, कई लोगों ने क्वेश्चन भी किया था कि सर आपके तो इनकम सोर्स क्या-क्या हो सकते हैं। सर एज ए इन्फ्लुएंसर हमारे पास बहुत सोर्सेस होते हैं। मैं ओपनली बोल देता हूँ कि मुझे किसी बात का डर नहीं है, ओपनली बोल देता हूँ किसी बात का डर नहीं है। क्यों? सिंपल सिंपल चीजें होती है, बहुत सारे सोर्सेस होते हैं। आपको भी सोर्स ओपन करो, आप भी Youtube पे आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आप भी आओ जाओ। अब कुछ लोग बोलेंगे सर पंद्रह हजार तो मेरी महीने की सैलरी है, तो मेरे लिए तो ज्यादा है। हाँ, लेकिन मैं Youtube पे आकर इतना ठोक के बोल रहा हूँ, उसके लिए कुछ नॉलेज भी तो चाहिए ना, कोई भी आकर तो खड़ा नहीं हो पाएगा। सिंपल, हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। एक अब यहाँ पर आप खो तो पहले Youtube ही बता देते हो, पहले Youtube ही है, सोशल मीडिया वाले सारे, फिर इंस्टा तो कुछ देता नहीं है हमें, कुछ देता ही नहीं, फेसबुक कुछ देता ही नहीं है, सिंपल सा बनना। फिर क्या होता है मेरे पास, ट्रेडिंग, ट्रेडिंग से पैसा बनता है। Third one, second, third one, हम आपको सिखाते हैं, लर्निंग से पैसा बनता है, ये लर्निंग से पैसा बनता है, इसका भी सिखा, सिखाते हैं, इसके लिए भी पैसा बनता है। तो तीन ऑप्शन है। उसके बाद हमारे पास ब्रांड प्रमोशन भी आते हैं, प्रमोशन भी आते हैं, कई सारे प्रमोशन आते हैं, बोलते हैं कि सर हमारे, अ, एप्लीकेशन के बारे में कुछ भी बारे में आप प्रमोशन करवा दीजिए, आपको पैसा देते हैं। वो ये, ये कभी फिक्स नहीं होता, ये ऊपर नीचे हमेशा होता रहता है। तो हमारे पास बहुत सारे सोर्सेस है पैसे बनाने के लिए। I think आजकल थोड़ी देर के बाद आ जाएंगे तो फेसबुक से भी पैसा बन जाएगा। फेसबुक पे अगर फेसबुक भी धीरे धीरे गेन कर गया तो फेसबुक पैसा देगा। We have lots of option, और ये आपके लिए भी ओपन है, कोई दिक्कत नहीं कि आप नहीं कर सकते, ऐसी कोई बात नहीं, आप भी कर सकते हो, लेकिन ऑडियंस को देने वाली कुछ चीजें आपके पास होनी चाहिए। तो कमाने के लिए बहुत सारे ऑप्शन है, आप भी कमा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये कमाने के लिए कुछ आपके पास एक स्पेशलिटी होनी चाहिए, लाइक that मेरे पास जो आप मैं मुझे देखते हो कि I have, I, I can do a good analysis, मैं एनालिसिस परफेक्ट रहता हूँ। ट्रेडिंग में मैं जो जो चीजें बताता हूँ होता है। आज के दिन पे भी आपने देखा होगा एज, एज अ फ्राइडे पे मार्केट को मैंने बोला था कि दो तीन दिन चार पांच दिन से मार्केट बहुत पैसे दे रहा है, ट्रेंडिंग बन रहा है, कल ऐसा टाइम है कि मार्केट को वापस देना पड़ेगा। मार्केट जो वॉलेट है नहीं पैसा दे पाया, दोनों साइड का ऐसा लैंडिंग किया। That's called analysis, this is a trader. So आपको भी सारी चीजें ओपन है। आप लॉसेस को कवर करने के लिए ये जब तक सिस्टम को फॉलो नहीं करोगे, टू परसेंट और फोर परसेंट का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, फिर देखना पैसा कैसे बनता है। तो ये बोलते ना आपके साथ तो, तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं और बाकी भी कुछ छोटे मोटे बिजनेसेस हैं हमारे जहां पर हम पैसा इन्वेस्ट करते हैं वो करते हैं, तो वहीं से भी निकल के आता है। और जो इन्वेस्टेड मनी है हमारा, अगर मैं यहाँ पर I think ये फिफ्थ हो गया सिक्स महीने इन्वेस्टिंग, इन्वेस्टिंग अगर बोलूं उससे भी पैसा निकल के आता है। तो बहुत सारे एज ए इन्फ्लुएंसर हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है, आप भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हमारे बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, लेकिन मेन सोर्स सबसे ज्यादा पैसा बनता है वो यही से बनता है, ट्रेडिंग से बनता है। और फिर उसके बाद बाद सपोर्ट करता है हमें, क्लासेस भी सपोर्ट कर देते हैं, प्रमोशन का भी सपोर्ट हो जाता है। और ये कुछ नहीं है, ये मैं इसको ज्यादा काउंट ही नहीं करूंगा क्योंकि ये कुछ नहीं है भाई, ये कुछ नहीं है। हाँ, इन्वेस्टिंग से पैसा बनता है, लेकिन ये लॉन्ग टर्म के लिए, अभी के फिलहाल के लिए नहीं है, लॉन्ग टर्म के लिए। तो इन सारी चीजों से मेन पैसा क्या आता है तो यही से आता ही है ना, कोई दिक्कत नहीं है, ले लो, आप भी कर सकते हो। बस you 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 want to be that type of the skill, आपके पास वो होना चाहिए, then you can. अब आपको समझ में आया होगा कि अगर जीतने के लिए मार्केट से पैसा रिकवर करने के लिए आपके पास क्या-क्या नॉलेज होना चाहिए। I think मेरी तरफ से मैंने जितना कोशिश किया, मैं ट्राई कर चुका हूँ आपको पूरी तरीके से देने के लिए। एंड अगर आपको होप लग रहा होगा तो please comment, video like, share करके मुझे जरूर जरूर बताना कि आपको कैसा लग रहा है। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन, टेक केयर।